नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है हमारे चैनल भूमि तथ्य में। आज हम एक ऐसे जीव के बारे में बात करेंगे जिसके बारे में आपने ना ही कभी सुना होगा, ना ही कभी इसकी कल्पना की होगी। हमारी पृथ्वी पर लाखों प्रकार की प्रजातियां मौजूद हैं जिनके बारे में वैज्ञानिक आज भी बहुत कम जानते हैं। कुछ तो बहुत सूक्ष्म हैं तो कई विशाल आकार के हैं। ऐसा ही एक सूक्ष्म जीव है जिसे tardigrade कहते हैं। इसे पानी का भालू भी कहते हैं। अभी तक हमने जमीन पर रहने और चलने वाले भालू तो बहुत देखे सुने हैं, लेकिन हमारी प्रकृति में पानी वाला भालू भी पाया जाता है। यह भालू पानी में रहता है और किसी भी तरह के वातावरण में खुद को ढाल लेता है। इसकी जीने की इच्छा इतनी प्रबल है कि कहीं भयंकर ठंड पड़ रही हो, बर्फ गिर रही हो, सूखा पड़ गया हो या सूरज की सीधी किरणें पड़ रही हों, यह हर हाल में खुद को जीवित रख लेता है। यह सूक्ष्म जीव आकार में काफी छोटा है, पर इसे microscope द्वारा देखा जा सकता है। पानी में रहने वाला ये जीव आकार में शून्य दशमलव शून्य पाँच मिलीमीटर से एक दशमलव दो मिलीमीटर तक हो सकता है। ये जीव इस धरती पर हर जगह रहता है, पर इसकी पसंदीदा जगह पानी के स्रोत होते हैं। ये अक्सर तालाबों में, झीलों में और हर उस जगह पर जहां पानी हो वहां ये पाए जाते हैं। आपको जानकर हैरानी नहीं होनी चाहिए कि ये आपके पानी के ग्लास में भी हो सकते हैं। ये जीव किसी भी वातावरण और परिस्थितियों में जीवित रह सकते हैं। वैज्ञानिकों ने अपनी रिसर्च में पाया है कि ये जीव किसी भी तरह के तापमान में भी जिंदा रह सकता है। माइनस दो सौ डिग्री सेल्सियस से लेकर के एक सौ पचास डिग्री सेल्सियस में भी यह जीव जिंदा रह सकते हैं। Tardigrades का शरीर मोटा और लंबा होता है, जिसके आठ पैर होते हैं। वैज्ञानिकों के शोध के अनुसार tardigrade का अस्तित्व सूर्य के खत्म होने तक रहेगा। वैज्ञानिकों का यह विश्वास है कि tardigrade पृथ्वी पर अंतिम जीवित रूप होंगे और मनुष्यों से भी अधिक समय तक जीवित रहेंगे। उन्होंने ये भी माना कि ये विशाल तबाही में भी जिंदा रह सकते हैं, जो कि पृथ्वी पर रहने वाले दूसरे प्राणियों, जीव जंतुओं के लिए घातक है। ये अंतरिक्ष के वैक्यूम, जहां हवा न होने और कॉस्मिक किरणों के कारण कोई भी जिंदा नहीं रह पाता, वहां भी सरवाइव कर जाते हैं, जिस रेडिएशन के कारण सेहतमंद इंसान भी दिनों या हफ्तों में मौत के मुंह में समा जाता है। एक छोटा सा समुद्री जीव उस रेडिएशन का हजार गुना सहने के बाद भी ठीक रहता है। इससे इस अनुमान को भी बल मिला है कि अंतरिक्ष में कहीं न कहीं जीवन होगा।
यही वजह है कि दुनिया के सबसे कठोर जीव माने जाने वाले tardigrade को अब मेडिकल science में भी आजमाने की बात हो रही है। हो सकता है कि इसकी मदद से अस्पतालों में रेडिएशन का असर कम हो सके या फिर रेडिएशन की ही मदद से कोई नई खोज की जा सके। tardigrade में मनुष्यों से एक हज़ार गुना ज्यादा रेडिएशन सह पाने की क्षमता होती है। ये अल्ट्रावायलेट रेडिएशन को भीतर सोखकर उसे गैरहानिकारक किरणों में बदल देते हैं। ये जीव दिखने में काफी छोटे हैं, लेकिन वैज्ञानिक प्रयोग में काफी शक्तिशाली पाए गए हैं। Tardigrades न केवल उबले हुए पानी में जीवित रह सकते हैं, बल्कि ये जीव गहरे समुद्र की खाई के नीचे, ठंड में और अंतरिक्ष के अंधेरे में भी जीवित रहने में सक्षम हैं। ये जीव बिना खाए पिए भी कई हजार सालों तक जिंदा बना रह सकता है, बस इसे किसी भी तरह तरल वातावरण मिलता रहे। इनकी इस गजब की प्रतिभा ने वैज्ञानिकों का ध्यान इनकी तरफ खींचा है। निकट भविष्य में वैज्ञानिक tardigrades की बनावट और उसकी प्रणाली तंत्र को अध्ययन करके बहुत कुछ बना पाएंगे। रिसर्च यह भी बताती है कि मनुष्यों की तुलना में tardigrade 10 बिलियन सालों तक जीवित रहेंगे। Tardigrades से मनुष्यों को कोई खतरा नहीं है, जबकि वैज्ञानिकों के अनुसार tardigrade की प्रजाति कोई बीमारी भी नहीं फैलाती है। तो आपको क्या लगता है कि इंसान भी ऐसी क्षमता प्राप्त कर सकता है? कमेंट करके बताएं और इसी तरह आपका प्यार और सपोर्ट बनाए रखें और कृपया करके हमारे चैनल को Subscribe करें ताकि हम और ऐसे तथ्य आपके लिए लाते रहे।